Hello friends, welcome back to Prabha LAW CLASSES. आज हम कॉन्स्टिट्यूशन में शेड्यूल देखेंगे और उसके फीचर्स यानी कि किस शेड्यूल में क्या-क्या प्रोविजंस दिए। देखिए, जो फर्स्ट शेड्यूल है हमारी वो बताती है स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के बारे में, उनके नेम्स के बारे में कि कौन-कौन से स्टेट हैं हमारे और कौन-कौन से यूनियन टेरिटरीज हैं। उसके बाद ही टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन यानी कि प्रादेशिक क्षेत्राधिकार के बारे में बात करती है स्टेट्स, राज्यों के, कि किसी राज्य की प्रादेशिक जो सीमा है वो कहाँ तक है। सेकंड शेड्यूल आपकी अलाउंस, प्रिविलेजेस और आपके एमोल्यूमेंट्स यानी कि परिलब्धियां या उपलब्धियों के बारे में बताता है। किसके अलाउंस यानी कि किसके भत्ते, विशेष अधिकार और उपलब्धियों की बात करता है ये? President of India, governors, speaker and deputy speaker of Lok Sabha, chairman and deputy chairman of Rajya Sabha, speaker and deputy speaker of legislative assembly यानी कि विधानसभा, chairman and deputy chairman of legislative council यानी कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है उन्हें विधान परिषद भी कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, हाई कोर्ट के जजेस हैं और आपके controller auditor general of India, Bharat के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, जिसे हम कैग भी कहते हैं। इन सब के जो हैं अलाउंस हैं, जो प्रिविलेजेस हैं और जो आपकी उपलब्धियाँ हैं, उपलब्धियाँ हैं, वो सारे आपकी कौन सी शेड्यूल मेंशन करती है? सेकंड शेड्यूल बताती है। नेक्स्ट है हमारी थर्ड शेड्यूल। थर्ड शेड्यूल में ओथ और अफर्मेशन दिए हुए हैं किसके? यूनियन मिनिस्टर्स के, पार्लियामेंट इलेक्शन कैंडिडेट्स के, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स के, सुप्रीम कोर्ट जजेस के, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल के, स्टेट मिनिस्टर्स के, स्टेट लेजिस्लेचर इलेक्शन जो कैंडिडेट्स हैं उनके और स्टेट लेजिस्लेटिव मेंबर और हाई कोर्ट के जजेस की, वो किस तरह से ओथ अपनी और अफर्मेशन लेंगे। देखिए नेक्स्ट है हमारी फोर्थ शेड्यूल। ये एलोकेशन ऑफ सीट की बात करता है for state and union territories, यानी कि जो स्टेट और आपके संघ शासित प्रदेश हैं उनकी जो सीटों का आवंटन होता है वो किस तरह से किया जाएगा और कितनी कितनी सीट किस स्टेट और किस यूनियन टेरिटरीज को दी जाएँगी इन राज्यसभा में, तो, अ, उसके बारे में आपका फोर्थ शेड्यूल प्रोविजन करता है। वहीं फिफ्थ शेड्यूल की अगर बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल की बात कर रहा है शेड्यूल एरियाज और शेड्यूल ट्राइब्स, यानी कि जो शेड्यूल एरियाज हैं किसके, किसी भी स्टेट में अगर कोई शेड्यूल एरियाज हैं तो उनके एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल की बात करें, उनके प्रशासन और उनके नियंत्रण की बात करता है। अब बात आ रही है कि शेड्यूल एरियाज कौन से होंगे, तो ऐसे ट्राइबल एरियाज जिनकी पॉपुलेशन 50% से ज्यादा है, यानी कि more than 50% of tribal population है वहां की, तो वो आपके हो जाएँगे शेड्यूल एरियाज, चाहे वो किसी भी स्टेट के हों। वहीं अगर सिक्स शेड्यूल की हम बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ट्राइबल एरिया, ये भी ट्राइबल एरिया के एडमिनिस्ट्रेशन की बात करता है, बट ये पर्टिकुलर फोर स्टेट के ट्राइबल एरियाज की बात करता है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। अगर आप दो तीन बार इसको बोलोगे असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये लर्न हो जाएगा। तो ये किसकी बात करता है? इन चार स्टेटों की जो भी ट्राइबल एरियाज हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन की बात करता है। देखिए फिफ्थ और शेड्यूल का जो मेन ऑब्जेक्ट है वो है जो ट्राइबल्स हैं उनके जो कल्चर है उसको प्रोटेक्ट करना, क्योंकि जो हमारे डेवलप्ड स्टेट हैं उनमें उनका जो अगर लिविंग स्टैंडर्ड कहा जाए तो बहुत हाई है, तो कहीं ऐसा ना हो कि उनके उस लिविंग स्टैंडर्ड के जरिए जो है कहीं जो ट्राइब्स हैं उनके कल्चर है वो कहीं लुप्त ना हो जाए। तो ये था आपका फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल। नेक्स्ट है हमारी सेवन शेड्यूल। सेवन शेड्यूल जैसे मैंने आपको जब सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बताया था तो उसमें मैंने बताया था कि तीन लिस्ट होती हैं सेवन शेड्यूल में, यूनियन लिस्ट संघ सूची, स्टेट लिस्ट राज्य सूची, कंकरेंट लिस्ट समवर्ती सूची। यानी कि जो यूनियन लिस्ट है उसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर लॉ बनाने की यानी कि लॉ मेकिंग पावर सिर्फ यूनियन की है, यानी कि संघ की है, केंद्र की है। वहीं अगर स्टेट लिस्ट में जो भी सब्जेक्ट दिए हुए हैं उस पर लॉ बनाने की पावर जो है वो स्टेट को है। वहीं कंकरेंट लिस्ट जो है उसमें जितने भी सब्जेक्ट दिए हुए हैं उस पर लॉ बनाने की पावर यूनियन और स्टेट दोनों को है। वहीं अगर एट्थ शेड्यूल की हम बात करें तो एट्थ शेड्यूल डील्स करती है 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में, जो कि आसामी, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये सारी आपकी क्यों है 22 ऑफिशियल लैंग्वेज है। यानी कि किसी भी लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज तभी कहा जाएगा जब वो एट शेड्यूल में मेंशन हो। आपने न्यूज़ में सुना होगा कि जो भोजपुरी है उसे आ, काफ़ी टाइम से ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने के लिए जो संसद है उसमें बहस होती रहती है। तो जैसे ही वो ऑफिशियल लैंग्वेज बन जाएगी तो वो आपकी एट शेड्यूल में ऐड कर दी जाएगी, यानी कि फिर 23 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो जाएंगी। देखिए नेक्स्ट है हमारी नाइन्थ शेड्यूल। ये डील करती है लैंड रिफॉर्म यानी कि भूमि सुधार और एबॉलिशन ऑफ जमींदारी सिस्टम, जो जमींदारी उन्मूलन व्यवस्था थी ये आपका उससे डील करता है। ये जो हमारा नाइन्थ शेड्यूल है ये ऐड की गई थी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 के through to protect the laws, उन लॉ को प्रोटेक्ट करने के लिए included in it from judicial scrutiny on the ground of violation of fundamental rights के जो भी लॉ नाइन्थ शेड्यूल यानी कि लैंड रिफॉर्म और जमींदारी उन्मूलन से संबंधित बनाए जाएंगे उन्हें जो जुडिशियल स्क्रूटनी है यानी कि जो न्यायिक जांच है उससे उन्मुक्ति प्राप्त होगी। यानी कि जो लॉ नाइन्थ शेड्यूल के थ्रू बनाए गए हैं उनका जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, न्यायालय ये उसकी जांच नहीं कर सकती है, न्यायालय को ये अधिकार नहीं होगा कि वो उसकी जांच करे किस ग्राउंड पे कि वो वायलेशन कर रहे हैं फंडामेंटल राइट यानी कि मूल अधिकार का। But in the case of I R Coelho versus State of Tamil Nadu A I R 2007, the Supreme Court ruled that the law included in the schedule after April 24, 1973 are now open to judicial review. लेकिन जो I R Coelho का केस था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड किया कि आफ्टर अप्रैल यानी कि 24 अप्रैल 1973 के बाद जो भी लॉ बनाए जाएँगे नाइन्थ शेड्यूल के अंदर उनका जुडिशियल रिव्यू न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है कि वो कहीं फंडामेंटल राइट का वायलेशन तो नहीं कर रहा है। मैं आपको याद दिला दूँ तो uh, 1973 में आपके केशवानंदा भारती का केस आया था और उस केस के बाद ही ये सुप्रीम कोर्ट ने I R Coelho के केस में ये जजमेंट दिया था। नेक्स्ट है आपकी टेंथ शेड्यूल। इसे फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 के थ्रू ऐड किया गया था। इसे एंटी डिफेक्शन लॉ यानी कि दल विरोधी कानून भी कहा जाता है। इस शेड्यूल के थ्रू जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के हैं उन्हें डिस्क्वालीफाइड किया जाता है किस ग्राउंड पर? डिफेक्शन के उन्होंने दल बदल किया है, यानी कि कोई भी अगर मेंबर है पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेशन में और अगर वो अपना दल बदल लेता है तो उसे डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है on the grounds of defection की उन्होंने दल बदल किया है अपना। नेक्स्ट है हमारी इलेवन शेड्यूल। इलेवन शेड्यूल ऐड की गई थी सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 के थ्रू, जो स्पेसिफाई करती है powers, authorities and responsibility of panchayats की जो पंचायत्स हैं उनकी क्या पावर, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। वहीं ये 29 सब्जेक्ट्स की बात करती है जिससे रिलेटेड पंचायत्स को एक्ट करने होते हैं, कार्य करने होते हैं। पंचायत की अगर मैं बात करूं तो जब मैंने आपको directive principle of state policies कराई थी तो उसमें मैंने आपको आर्टिकल 40 बताया था कि जो पंचायत से रिलेटेड है, तो कनेक्ट किया कीजिएगा। नेक्स्ट आपकी ट्वेल्थ शेड्यूल है, ये ऐड की गई थी सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 के थ्रू। ये स्पेसिफाई करती है पावर, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज। जैसे कि जो इलेवन शेड्यूल में उसमें पंचायत को जो है 29 सब्जेक्ट दिए हुए हैं, वैसे ही जो म्यूनिसिपैलिटीज हैं ट्वेल्थ शेड्यूल में उसे 18 सब्जेक्ट दिए हुए हैं जिससे रिलेटेड उनको एक्ट करना होता है। तो फ्रेंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा for more notifications. Take care, bye bye.